Hello students, welcome back to AJAY COACHING CLASSES. Students, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 5A के क्वेश्चन नंबर 4 को, जिसमें उसने कहा है the sum of the digits of a two digit number is 15, the number obtained by interchanging its digits exceeds the given number by 9, find the original number. Question students ये सभी के सभी डिफरेंट हैं और इंपॉर्टेंट हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको क्लास नाइन्थ में भी मिलेंगे और क्लास टेंथ में भी मिलेंगे। अगर इन क्वेश्चंस को स्टूडेंट्स आप अभी समझ लेते हो तो क्लास नाइन्थ और टेंथ में फिर आपको मेहनत करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारी चीज़ें ईजिली सॉल्व हो जाएंगी। तो देखते हैं स्टूडेंट्स, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को समझने के लिए स्टूडेंट्स पहले हमें एक बात पे गौर करना होगा कि अगर हम आपसे कहें कि टू नंबर्स हैं, ठीक है, जिनको ऐड करने में आपको 10 मिलता है। बात समझिएगा, आपके पास टू नंबर्स थे जिनका सम करने पर या जिनको ऐड करने पर 10 मिलता है। अगर उनमें से एक नंबर 6 है और आपसे पूछा जाए ये बताइए अदर नंबर क्या होगा, तो आपको तुरंत आंसर आ जाएगा सर 4 होगा। आप सीधा बोल देंगे। क्वेश्चन फिर से मेरा ध्यान से सुनिएगा कि ऐसे लिखा हुआ था कि मान लीजिए कोई टू नंबर्स हैं जिनको ऐड करने पर 10 मिलता है, अगर उनमें से एक नंबर 6 है तो ये बताइए दूसरा नंबर क्या होना चाहिए। आप सीधे से ये बोलेंगे सर अगला नंबर 4 होगा। और अगर आपसे पूछा जाए कि 4 कैसे होगा, तो आप सीधे कह सकते हो कि सर जो सम दिया था सम में से हमने एक नंबर को माइनस कर दिया तो हमें मिल गया 4, और यही इसका रिक्वायर्ड आंसर था। बात समझ में आ रही है कि नहीं यार, हम कहना क्या चाह रहे हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। वैसा ही देखिए क्वेश्चन नंबर 4 पे उसने कहा है the sum of the digits of a two digit number is 15। उसने कहा एक टू डिजिट का नंबर है जिसके डिजिट्स का सम 15 है, मतलब उसके टू डिजिट होंगे। आप यहाँ पे ऐसा कह सकते हो कि एक वंस डिजिट था, यहाँ से ऐसे कह दो एक वंस डिजिट था और एक टेंस डिजिट था, दोनों का सम जो है वो 15 है। बात समझिएगा, दोनों का सम कितना है 15। उसने यहाँ पे बोला था the sum of the digits of a two digit number, two digit के एक नंबर का जो सम है वो 15 दे रखा है। तो आप सोचिए अगर हम कह दें एक नंबर इसमें टेंस वाला या वंस वाला कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लीजिए हमने कह दिया कि वंस वाला जो नंबर है या डिजिट है वो 8 है, तो अब बताइए टेंस डिजिट वाला नंबर क्या होगा। तो अब क्या करेंगे, 15 में से 8 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो 7 आ जाएगा, ये जो डिजिट है 7 आ जाएगा। लेकिन अभी तो आपको 8 9 10 कुछ बताया नहीं वंस डिजिट के बारे में, तो वंस डिजिट को अगर हम लोग एक्स लेट कर लेंगे तो टेंस डिजिट क्या हो जाएगा, 15 माइनस एक्स।
ठीक है, क्योंकि जब यहाँ पर 8 था तो 15 माइनस 8 किया था, आपकी बार x है तो 15 माइनस एक्स हो जाएगा। ये तो था इसका लॉजिक कि किस हिसाब से हम लोग इसको लेट करेंगे। अगर आपके दिमाग में ये बात आ रही हो कि सीधे सर बता दीजिए कैसे हम लोग कर सकते हैं, तो याद रखिएगा जब भी कभी डिजिट्स का सम समथिंग दिया होगा तो उनमें से एक डिजिट को आप x मान लीजिए, दूसरा जो डिजिट होगा वो सम माइनस एक्स होगा। कहने का मतलब हम लोग कह सकते हैं let the ones digit, let the ones digit be x। Ones digit क्या होगा, x। और अगर दो डिजिट्स का सम दे रखा है तो इसका मतलब जो टेंस डिजिट है वो क्या होगा, तो लिख देंगे टेंस डिजिट इक्वल्स हो जाएगा 15 माइनस एक्स। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है भाई? ठीक है, अगर उसने दो डिजिट्स का सम दिया था तो उनमें से किसी भी एक डिजिट को आप x मान सकते हैं, जो अदर डिजिट होगी वो जितना सम दिया होगा उतना माइनस एक्स हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ ना? इसकी पहले की वीडियोस जो मैंने बनाई हैं क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 4 तक, वहां पर मैंने एक बात हर बार रिपीट करी है कि अगर आपको वंस डिजिट और टेंस डिजिट मिल जाते हैं, वो एक्स के फॉर्म में हो या बिना एक्स के फॉर्म में हो, आपको तुरंत एक नंबर बनाना है। तो हम लोग भी यहाँ पे एक नंबर बनाएंगे। नंबर इक्वल्स बताया था मैंने आप लोगों को क्या होता है, tens digit into ten plus ones digit into one. और वैल्यू रखते हैं स्टूडेंट्स, तो देखिए टेंस डिजिट है अपने पास 15 माइनस एक्स इंटू 10 हो गया, प्लस वंस डिजिट की जगह एक्स हो गया इंटू 1 आ गया। ठीक है भाई, तो इतना आ गया अपने पास क्या, एक गिवन नंबर। अब क्वेश्चन कह रहा है the number obtained by interchanging its digits. Question ने कहा कि इस नंबर के डिजिट्स को इंटरचेंज करने से, तो चलिए डिजिट्स को इंटरचेंज कर लेते हैं। x को ले आते हैं इसकी जगह पर और इसको ले जाते हैं x की जगह पर, तो हो क्या जाएगा भाई, ठीक है, डिजिट्स को बदल देते हैं, वंस की जगह टेंस और टेंस की जगह वंस। तो x को ले आएंगे 10 के साथ में, तो ये हो जाएगा x into ten plus fifteen minus x को ले जाएंगे 1 के साथ, तो ये हो जाएगा 15 माइनस एक्स इंटू वन। जैसे कि क्वेश्चन नंबर 3 पे उसने कहा था कि डिजिट्स रिवर्स्ड हो जाते हैं, वही बात यहाँ पर उसने कही है। द नंबर ऑब्टेन्ड, ऑब्टेन्ड मतलब मिलता है, प्राप्त होता है, तो कह रहा है वो नंबर जो मिलता है कैसे, बाय इंटरचेंजिंग इट्स डिजिट्स, इसके डिजिट को इंटरचेंज करने से। तो सोचिए अगर इसके डिजिट्स को इंटरचेंज कर दें तो हमको यही नंबर मिले कि नहीं मिलेगा, क्या होता है भाई। तो उसने आगे लिख रखा है एक्सीड्स। एक्सीड्स का मतलब मैंने इसके पहले बताया बताया था स्टूडेंट्स, ये क्या होता है, ग्रेटर।
तो मतलब हो गया कि इस तरह से जो नंबर मिलता है वो ग्रेटर है किससे, the given number, given number से ग्रेटर है। तो गिवन नंबर क्या है अपने पास, 15 minus x into ten plus x into one, यही तो था अपने पास गिवन नंबर। तो उसने कहा है जब डिजिट्स को इंटरचेंज कर देते हैं तो जो नंबर मिलता है वो इस गिवन नंबर से ज़्यादा है, कितना, 9। कौन ज़्यादा है, ये वाला नंबर, क्योंकि उसने यही बात बोली थी the number obtained by interchanging its digit, digits को इंटरचेंज करने से जो नंबर मिल रहा है वो 9 ज़्यादा है। और पहले की वीडियो में मैंने प्रूफ के साथ ये बात बताई थी कि जिसको भी ये कहेगा ये इतना ज़्यादा है, उसके अपोजिट वाले को ज़्यादा करके हम उसको इक्वल कर देंगे। तो उसने कहा है इंटरचेंज होने के बाद जो नंबर मिला है वो 9 ज़्यादा है, तो इक्वल करने के लिए हम लोग अदर साइड वाले को 9 ज़्यादा कर देंगे। बस इतनी सी बात थी जो ज़्यादा समझने वाली थी। अब केवल और केवल सॉल्व करना और कुछ नहीं करना। देखिए 10 का मल्टीप्लाई एक्स से करा देंगे तो टेन एक्स हो जाएगा, 15 का मल्टीप्लाई 1 से 15, माइनस एक्स का मल्टीप्लाई 1 से तो माइनस एक्स इक्वल, देखिएगा भाई 10 का मल्टीप्लाई इससे तो ये हो जाएगा 150, माइनस 10 का मल्टीप्लाई एक्स से तो माइनस टेन एक्स हो गया, प्लस यहाँ पर आ जाएगा एक्स और प्लस हो जाएगा 9। अब देखिएगा भाई टेन एक्स से वन एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बचेगा अपने पास क्या, नाइन एक्स प्लस ये हो जाएगा 15 इक्वल्स, यहाँ पे 150 में 9 ऐड कर देंगे तो हो जाएगा 159, माइनस टेन एक्स है और प्लस का एक्स है तो बचेगा माइनस का नाइन एक्स। एक्स वाले सभी नंबर एक साइड रख लेते हैं और जो कांस्टेंट वैल्यू है, न्यूमेरिकल वैल्यू, उनको other side. Minus nine x को राइट साइड से ट्रांसपोज करते हैं लेफ्ट हैंड साइड, तो नाइन एक्स इधर पे था ही, माइनस नाइन एक्स इधर आ गया तो बन गया प्लस का नाइन एक्स इक्वल्स 159 यहाँ पहले से था, प्लस 15 को ट्रांसफर उधर कर देंगे तो माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, 9 और 9 हो जाएगा एटीन एक्स। इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं, 9 से 4 गया, सॉरी 9 से 5 गया 4 हो जाएगा, 5 से 1 गया 4 हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 1। अगर हम लोग x की वैल्यू यहाँ पर निकालेंगे स्टूडेंट्स तो एटीन एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है, उधर जाएगा डिवाइड में तो 144 अपॉन एटीन हो जाएगा, एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन एट ज़ा वन फोर्टी फोर, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 8। ठीक है भाई, अब x की वैल्यू अगर 8 आ गई तो उसने पूछा क्या था, फाइंड द ओरिजिनल नंबर। तो ओरिजिनल नंबर क्या है, तो भाई यही जो स्टार्टिंग में हम लोगों ने बनाया था ना, यही ओरिजिनल नंबर है। स्टूडेंट्स क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझिएगा, नहीं बिल्कुल भी समझ में आएंगे नहीं, और फिर नाइन्थ और टेंथ में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। अब आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, x की वैल्यू आ गई अपने पास 8 और उसने पूछा ओरिजिनल नंबर, तो ओरिजिनल नंबर ये दे रखा है, लिख देते हैं हम लोग यहाँ पर ओरिजिनल नंबर इक्वल्स ओरिजिनल नंबर इक्वल्स क्या है अपने पास 15 माइनस एक्स, तो हो जाएगा 15 माइनस एक्स, एक्स की वैल्यू आ गई है 8, उसको रख दिया, इंटू 10 है उसको लिख दिया, प्लस लगा दिया, एक्स की जगह 8 हो गया, इंटू 1 हो गया, 15 से 8 गया बचेगा 7 इंटू 10 प्लस हो गया 8, 10 सेवन ज़ा सेवेंटी प्लस यहाँ पर आ गया 8, 70 में 8 ऐड कर देंगे तो हो जाएगा 78 और यही हो जाएगा स्टूडेंट्स इसका आंसर। इस तरीके से स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया क्वेश्चन नंबर 4 को, जो थोड़ा सा डिफरेंट था बाकी क्वेश्चन से। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा और अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है स्टूडेंट्स तो वीडियो को लाइक और शेयर करने में कंजूसी मत करिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिएगा AJAY Coaching Classes के साथ में।